ओके, इस वीडियो में चलिए बात कर लेते हैं EIGRP के स्केलेबिलिटी फैक्टर की, है ना। तो इन केस जब आपका नेटवर्क अभी या लगता है कि इन फ्यूचर कि भाई you know it's getting expanded, scale out हो रहा है, तो you will be concern about कि आपका जो नेटवर्क रिसोर्सेज है लाइक योर सीपीयू है आपके राउटर के या फिर रैम है, वो ज़्यादा से ज़्यादा आप यूज़ कर पाएँ और जो वेस्टेज ट्रैफिक है आपके नेटवर्क में जिससे बैंडविड्थ कंज्यूम होने वाली बेवजह, वो कम से कम कर पाए, है ना। <clears throat> तो कुछ पॉइंट्स लिखे हैं यहाँ पे, हम ये अगर अचीव कर पाते हैं तो हम स्केलेबल ज़्यादा से ज़्यादा अपने नेटवर्क रिसोर्सेज को कर पाएंगे। सबसे पहला क्या है कि अगर आप अपने जो अपडेट पैकेट्स हैं <clears throat> उनको you know उनके साइज को कंटेन कर पाए within you know one accepted limit. दूसरा, आप ये कर पाए कि कितना जो आपका डोमेन है राउटिंग का EIGRP में, जिनको ज़रूरत है आपके एक्चुअल मैसेजेस की और वहीं तक आप पहुंचा पाओ, है ना, चेंजेस जो हैं आपके टोपोलॉजीज के। और इस तरह के ये काफ़ी पॉइंट्स हैं कि भाई अल्टरनेट रूट्स जो आपके फिजिबल सक्सेसर वो कितने राउटर्स के पास रहे, कितने रहे, ताकि आपकी क्वेरी रिप्लाई का जो एक प्रोसेस है, जो मैसेजेस हैं, जो मल्टीकास्टिंग, वो ना हो आपके नेटवर्क में। तो जितना मिनिमम हो उतना अच्छा है आपके पास। तो ये सब बातें हैं, वन टू वन थोड़ा देख लेते हैं इन सबको और चलिए शुरू करते हैं यहाँ से। अच्छा, एक और स्लाइड बीच में बची है। ओके, तो स्केलेबिलिटी के लिए हम और क्या कर सकते हैं, समराइजेशन कर सकते हैं। समराइजेशन क्या होता है कि भाई <clears throat> वैसे तो पता होगा CCNA से आपको, या फिर एक दो वीडियो बीच में भी है हमारी, कि अगर आपका आईपी का जो डिजाइन है नेटवर्क का, मैंने सबसे पहले इंफॉर्मेशन गैदरिंग में ही बोला था कि ये जरूरी क्यों हो जाता है, क्योंकि आपको पता है कि if your network is getting scaled out some day, तो you will try to use make use of summarization, है ना, एज अ ग्रेट हेल्प। तो वो तभी हो पाएगा जब आप अपने नेटवर्क कंटिन्यूअस होंगे। तो मान लो 172.20.0.0 नेटवर्क, 172.25.0.0, 172.32, है ना। तो एक तो ये है आपके नेटवर्क्स इस तरह से, और इसको मैं अगर क्लास सी से समझू ना तो और ज्यादा समझ आएगा। मैंने लिख दिया 192.168.10.0, एक 20.0, एक 50.0। इनको समराइज करना is you know not making that much sense जितना इनको समराइज करना है। <clears throat> 0.0 को, 1.0 को और 2.0 को, ठीक है। तो एक्चुअल क्या है इसका प्रोसेस और बैकग्राउंड डिटेल्स, वो मैं आपको समराइजेशन जब करेंगे EIGRP में इंटरफेसेस और वो सब, तो वहां पे बताऊंगा। पर फिलहाल एक चीज ये बहुत अच्छे से जा, जानने वाली है, summarization help us, I guess सबसे ज्यादा हेल्प करता है ये हमें स्केलेबल बनाने के लिए आपके नेटवर्क को। तो इससे होता क्या कि हजारों आपकी जो एंट्रीज है ना राउटिंग टेबल में, उनको आप इवन 100 क्या उससे भी कम आ, 10 या 20 या 50 एंट्री से रिप्रेजेंट करवा सकते हैं। तो बहुत बड़ी हेल्प होती है ये, ठीक है।
तो इसकी भी स्टब नेटवर्क में बात करूंगा, स्टब का अभी मैंने कोई जिक्र नहीं किया है, तो अगर आपको ओएसपीएफ से स्टब का आइडिया हो तब तो अच्छी बात है, अदरवाइज मैं EIGRP का जब हम बात करेंगे कि कुछ ऐसे नेटवर्क डिजाइन जैसे हब एंड स्पोक, कि भाई आपका एक सेंट्रल राउटर है जो हब का काम कर रहा है, जहाँ पे आप ज़्यादातर कॉन्फ़िगरेशन करोगे, और बाकी जो आपके राउटर्स हैं वो आपके स्पोक्स हैं, और यहाँ पे आपको कुछ लिमिटेड कॉन्फ़िगरेशन करनी है और इनके आगे कुछ जुड़ा ही नहीं है, तो इनको अगर आप क्वेरी मैसेज भेजोगे तो इनको पता है यार मेरे पास तो कुछ है ही नहीं यहाँ पे, तो मैं तो कोई रूट इसको दे ही नहीं सकता बैकअप रूट, तो अच्छी है कि आप इन पे क्वेरी पैकेट ना ही भेजो। तो उस तरह की कॉन्फ़िगरेशन के लिए हम इनको स्टब बना देते हैं। तो करेंगे बात इसके आगे, बट हाँ ये एक अच्छा एक डिजाइन प्रिंसिपल है जो आप यूज कर सकते हो हमेशा इस तरह की नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन के अंदर हब एंड स्पोक में। तो जी ये चार पॉइंट्स हैं यहाँ पे, active process enhancement, graceful shutdown, passive interfaces and unicast neighbours. तो दो तीन तो ज्यादा ही इंपॉर्टेंट है, एक दो अगर आप चाहो तो ऑप्शनल है और कम फर्क पड़ता है। तो जी पहला बात करते हैं एक्टिव प्रोसेस एनहेंसमेंट्स की। मान लो राउटर वन राउटर टू से जुड़ा है, राउटर टू राउटर थ्री से जुड़ा है, छोटी सी एक टोपोलॉजी से समझते हैं, और ये जुड़े हैं ऐसे, और इसके पास कोई पाथ है, कोई you know successor कहीं तक जाने के लिए, और वो डाउन हो गया, ठीक है जी। तो यही पाथ था, मान लो ये डाउन हो गया। अब ये क्या करेगा, क्वेरी पैकेट जनरेट करेगा। तो क्वेरी पैकेट जनरेट करके किसको भेजेगा, अपने मल्टीकास्ट करेगा सारे राउटर्स को। अभी तो खैर एक ही नेबर है, इसके पास नहीं होगा तो ये अब क्वेरी पैकेट को आगे कहाँ भेजेगा, अपने नेबर को, इस तरह से। अच्छा जी, नॉर्मल जो प्रोसेस इसमें ऐसा रहता है कि भाई ये रिप्लाई का वेट करता है थ्री मिनट्स तक, और अगर रिप्लाईज नहीं आता है तो फिर वो उसको क्या कर देता है, डाउन, ठीक है, उस स्पेशली पाथ की जितनी भी रीचेबिलिटी है। पर एक्टिव प्रोसेस एनहांसमेंट ये कहता है कि भाई हमेशा जरूरी नहीं है कि उधर से रिप्लाई आ नहीं रहा है या फिर उसको रूट नहीं पता। कई बार ऐसा होता है रूट पता है पर ये जो पाथ है ना इन बिटवीन वाले, इनमें गड़बड़ है। यहाँ पे मान लो जो T X R X ring है ना ये फुल है, मतलब कंजेशन है, और ये इसको भेजना चाह रहा है रिप्लाई पर यहाँ पे भेज नहीं पा रहा है। तो उससे क्या होगा, नेबरशिप दोबारा बननी, तो उसमें ज्यादा तुम्हारे मैसेज you know convergence में टाइम और मैसेज जनरेशन एंड वो सब। तुम क्या करो, इसको एक पॉइंट आता है, एक प्रोसेस आता है, जिसको क्या बोलते हैं हम ये आ, तुम्हारा एक्टिव प्रोसेस एनहांसमेंट। तो इसको इसमें क्या बोलता है कि भाई तुम जो नॉर्मल क्वेरी पैकेट भेज रहे हो ना यहाँ से यहाँ तक, उसको S I A query packet भेज दो इन बिटवीन 180, you know, तो आपके तीन मिनट होने से पहले, 180 सेकंड होने से पहले ही, डेढ़ मिनट के मिनट के बाद। तो ये इससे पूछेगा कि भाई मेरे को बस इतना बता दो कि तुम ट्राई कर रहे हो कि नहीं, उधर मिलने के चांसेस हैं कि नहीं, और ये इसको बताएगा कि हाँ, कि वो नेटवर्क रूट ढूंढ रहा है और आपको बताएंगे नेटवर्क को डाउन मत करना, नेबर को डाउन मत करना अभी। तो ये अपना नेबरशिप को डाउन नहीं करेगा, और आपको पता है नेबरशिप डाउन नहीं होगी तीन मिनट के बाद भी, तो दोबारा से अप करने के लिए मैसेजेस जनरेट नहीं होंगे। और इसको इमेजिन करो बहुत बड़ी टोपोलॉजीज में ऐसा अगर बार बार ना हो तो कितना अच्छा है, आपके नेबर्स आपके नेटवर्क्स बार बार डाउन ना हो तो कितना अच्छा है। तो ये एक तरह से आप अपने डिफॉल्ट बिहेवियर को ओवरराइड करवा रहे हो, ठीक है।
तो यहाँ पे थ्योरी देख लो, इसमें ये सारा लिखा हुआ है कि नॉर्मल क्वेरी के बाद आप क्या यूज कर लो, एस आई ए क्वेरी, ठीक है। तो अगर नेबर रिस्पॉन्ड कर देता है एस आई ए क्वेरी को एस आई ए रिप्लाई के साथ, तो वो उसकी नेबरशिप को टर्मिनेट नहीं करता। तो इसको पता है कि नेबरशिप अवेलेबल है, बस वो <coughs> सॉरी रिप्लाई मिलने में टाइम लग रहा है, ठीक है। तो ये किसके लिए, to prevent the loss of neighbours unnecessarily during S I A stuck in active के दौरान। तो ये स्पेशली कहाँ पे हेल्पफुल आपकी एस आई ए कंडीशंस के दौरान, आपका जो एक्टिव प्रोसेस एनहेंसमेंट। तो यहाँ पे ये डायग्राम बनाया हुआ है, इसको देख लो एक बार अच्छे से। और अगर नॉर्मल प्रोसेस होता तो ये आपका डाउन हो जाता है यहाँ पे, पर हमारे अभी के प्रोसेस में ये डाउन नहीं होगा। और अगर आप, आप आगे बात करें तो ये देख लो जी, ये नेबरशिप डाउन नहीं होगी, ठीक है। तो इसको देखना, पढ़ लेना एक बार। दूसरा क्या है, ग्रेसफुल शटडाउन है कि भाई मान लो आपका राउटर वन, राउटर टू और ऐसे ही आपके और भी डोमेन में राउटर्स हैं और you know ये जुड़े हुए हैं और आपकी EIGRP अप है, और आप क्या चाहते हो कि यार जो मेरा एक राउटर है दूसरे राउटर से जो नेबर बना हुआ है और उनका जो हेलो टाइमर है वो आपका कितना है, फाइव सेकंड डिफॉल्ट, और जो आपका डेड टाइमर है वो फिफ्टीन सेकंड। अगर यहाँ पे कोई इश्यू आता है, कोई गड़बड़ आती है ना, तो इसको इमीडिएटली पता नहीं लगता। तो ये क्या करता है, जब आप EIGRP में शो I P EIGRP neighbour करते हो तो डेड टाइमर फिफ्टीन सेकंड है, तो ये इसके साथ जो नेबरशिप को डाउन करेगा आफ्टर फिफ्टीन सेकंड, मतलब तीन हेलोज के बाद, ठीक है। अब उतने टाइम तक आप हो सकता है इसको रूट भेजते ही रहो और वो क्या हो रहा है फिर आपके ड्रॉप हो रहे हैं। आप क्या करना चाहते हो कि भाई ये जब डाउन हो ना, ये जब राउटर, और या फिर आप चाहते हो कि इस राउटर से इसकी नेबरशिप ना रहे और उसको वेट भी ना करना पड़े, तो आप सिंपली ये जो ग्रेसफुल शटडाउन का फीचर जो है वो यूज कर सकते हो। तो इसमें कुछ ऐसा वो नहीं है ज्यादा, बस सिंपल सा एक फंडा होता है कि जिधर के राउटर को आपको लगता है कि यार ये जो साइड है मेरी ना, तो कहाँ गया मेरा G N S three this one है ना, कि भाई इसको हम और यूज नहीं करना चाह रहे। मान लो आर टू से आपको कोई नेबरशिप नहीं चाहिए बाकी सारे राउटर्स के साथ, तो आप आर टू पे जाइए सिंपल, और यहाँ पे जो आपने नेटवर्क रन किया था उसको नो कर दो। ये देखो जी, तो यहाँ पे एक मैसेज आएगा, क्या है वो, इंटरफेस डाउन का है ना, और यहाँ पे एक मैसेज आएगा गुड बाय रिसीव्ड का, तो गुड बाय या पीयर टर्मिनेशन कुछ ऐसा मैसेज आएगा। ये क्या कहेगा कि अब जो आपको do show IP EIGRP neighbour उसको डाउन करने के लिए पंद्रह सेकंड नहीं लगाएगा, विद इन मिली सेकंड उधर से मैसेज आते ही ये डाउन कर देगा। तो मतलब आपको अब जो नया प्रोसेस शुरू करना है अपना नया, अगर मान लो इसके थ्रू कोई सक्सेसर चूज किया था तो वो अपना आप नए सिरे से चूज कर लेगा, ठीक। तो ग्रेसफुल शटडाउन कुछ नहीं है, जैसे बीजीपी में हमने थोड़ा सा स्मूथ प्रोसेस करवा दिया था, इसी तरह से आप EIGRP में भी करवा सकते हो। If you want to do that तो that's one option you have in EIGRP।
और इसका मतलब होता क्या है कि आप कैसे करवाते हो, तो ये एक ऐसा हेलो पैकेट भेजता है जिसमें सारी k values all set to two five five। अगर मैं यहाँ पे आपको पैकेट कैप्चर करके दिखाऊं ना यहाँ से वायर शार्क में, तो आपको जो के वैल्यूज मिलेंगी, अगर आपको यूज करना आता है वायर शार्क तो ट्राई करना, उसमें सारी two five five, two five five, K one, K two, K three, K four, K five सब 255। तो इस तरह से समझता है कि अच्छा ये ग्रेसफुल शटडाउन का पैकेट है और मेरे को क्या करना है, अब नेबरशिप डाउन कर देनी है। <clears throat> चलिए पैसिव इंटरफेसेस, तो पर्टिकुलर वीडियो रहेगी इसके ऊपर, कॉन्फ़िगरेशन कराऊंगा तुम्हें। और उसमें होता क्या है कि जैसे जिस तरफ से आपको लगता है कि यार मेरे को ना इस साइड नेबरशिप नहीं चाहिए, तो आप उधर वाली साइड के you know क्या कर दो, नेबर को पैसिव बना दो। मान लो आर वन है और मल्टीपल राउटर्स के साथ इसकी नेबरशिप है। आपको पता है कि जो हेलो है वो मल्टीकास्ट होता है ना, आपके जितने भी नेबर्स हैं EIGRP के। पर आप चाहते हो कि इधर मेरा एक ऐसा डिवाइस है जहां पे मेरे को रिसीव ही नहीं करना है, इसको मेरे को नेबर ही नहीं बनाना, इसके रूट्स ही मेरे को एक्सचेंज नहीं करवाने बाकी टोपोलॉजी में। तो आप क्या करोगे, इस इंटरफेस पे इसको क्या बना दोगे, पैसिव इंटरफेस। तो आप अननेसेसरी ट्रैफिक नहीं जनरेट करवाओगे इन इंटरफेसेस के लिए मल्टीकास्ट में, है ना। तो एक ये फायदा होता है आपके पैसिव इंटरफेसेस का। तो जी और क्या होता है यूनिकास्ट नेबर, अगर मान लो आपकी एग्जिस्टिंग डोमेन में आपको कोई और EIGRP राउटर लगाना है, फॉर एग्जांपल एक केस सिनेरियो की बात कर रहा हूँ, और अगर आप उसको नॉर्मली ऐड करते हो तो वो क्या होगा तुम्हारा, फिर उससे नेबरशिप के लिए जो पैकेट जाएगा अगेन वो क्या रहेगा तुम्हारा हेलो मल्टीकास्ट। पर तुम चाहते हो कि यार मेरे को ना ये मल्टीकास्ट ना करके यूनिकास्ट करवाना है ताकि बाकी टोपोलॉजी पे फर्क ना पड़े, तो आप क्या कर लो उसको मैनुअल नेबरशिप बना दो उसके साथ। तो जैसे हमने EIGRP सॉरी किसमें बनाया था, बीजीपी में बनाया था ना, ऐसे ही हम इसमें ही बना सकते हैं EIGRP में भी। तो राउटर EIGRP 2 में जाके अगर तुम नेबर लिखोगे ना one dot one dot one dot one, तो यहाँ पे देखो तो बहुत सारे वो आते हैं किस इंटरफेस पे बनाना, मान लो तुम्हें ना लूप बैक से बनाना है 1 से या फिर किस तरह से, है ना, लूप बैक 0, अच्छा ऐसा क्यों, तो जी एरर दिखा रहा है ना, तो लूप बैक 1 हमने बनाया नहीं है शायद, इसलिए तो एरर नहीं है। एक सेकेंड, इंटरफेस लूप बैक 1, अगर मैं क्या बोलता हूँ आईपी एड्रेस कुछ भी दे दो और क्या बोलते हैं कि वन डॉट वन डॉट क्या आप मान लो ट्वेंटी का दे दो, है ना, twenty dot zero dot zero dot one, two five five dot zero dot zero dot zero, exit router E I G R P two neighbour, क्या करें टू डॉट टू डॉट टू के साथ और लूप बैक 1, है ना। हाँ वो इसीलिए था कि हमने लूप बैक बनाया नहीं था। तो आप इस तरह से जैसे हमने बीजीपी में भी नेबरशिप बनाई थी मैनुअली, आप इसमें भी बना सकते हो, ठीक।
चलिए जी, तो ये आपका यूनिकास्ट। तो आई गेस ये तीन चार पॉइंट्स जो है वो आपको क्लियर हो गए होंगे। तो पहला तो क्या था आपका, you know active process enhancement वाला है, दूसरा आपका ग्रेसफुल शटडाउन का है, पैसिव इंटरफेसेस और यूनिकास्ट। तो मुझे नहीं पता ये वीडियो भी कितनी ज्यादा सेंस बनी होगी आपके लिए, पर आई थॉट कि I should include this as because sometimes you never know interview में आपसे क्या पूछ लें और किस तरह के कॉन्सेप्ट। तो ये छोटे-छोटे कुछ कॉन्सेप्ट थे, मैंने ट्राई किया इंक्लूड करने का। अगर आपको सेंस बन रही है तो अच्छी बात है, अदरवाइज मेरा बेटा बहुत परेशान करता है, नन्हा शैतान है। तो जी अगली वीडियो में मिलते हैं और बाकी सब बातें करते हैं और कॉन्फ़िगरेशन वाले पार्ट की अब ज़्यादातर लैब ही रहेंगी, है ना। अब जो वीडियोस आएंगी उनमें लैब थ्योरी दोनों एक साथ चलेंगी। तो yes, I hope this video was informative for you guys. अगर फिर भी कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट्स में या मेल पे मुझे बताइए and will get in touch, है ना, always. So yes, I will see you in the next video. Bye bye, take care.